प्रश्न चौदह का पहला, जांच कीजिए कि सात प्लस तीन एक्स, तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स का एक गुणनखंड है या नहीं। तो क्या जांच करना है कि सात प्लस तीन एक्स, सात प्लस तीन एक्स, तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स का एक गुणनखंड है कि नहीं, यानी सात प्लस तीन एक्स, तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स का एक गुणनखंड है कि नहीं, ये जांच करना है। ठीक है, तो सात प्लस तीन एक्स जो है तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स का एक गुणनखंड है कि नहीं, कैसे जांच करेंगे? तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिख लेंगे सात प्लस तीन एक्स, क्योंकि इसी का जांच करना है। ठीक है, तो सात प्लस तीन एक्स, तो सात प्लस तीन एक्स का शून्यक सबसे पहले हम ज्ञात कर लेंगे। तो सात प्लस तीन एक्स का शून्यक ज्ञात करने के लिए सात प्लस तीन एक्स बराबर शून्य लिख लेंगे, तो कितना हो जाएगा? तो हो जाएगा तीन एक्स बराबर क्या हो जाएगा, देखिए तीन एक्स बराबर लिख सकते हैं माइनस सात, सात को हम बराबर के बायां से दायां तरफ भेज देंगे तो माइनस सात हो जाएगा, यानी एक्स बराबर कितना हो जाएगा, एक्स बराबर हो जाएगा माइनस सात बटा तीन। एक्स बराबर क्या हो जाएगा, माइनस सात बटा तीन। तो सात प्लस तीन एक्स का शून्य क्या आ गया, माइनस सात बटा तीन, क्योंकि एक्स के जगह पे माइनस सात बटा तीन रखेंगे तो शून्य आ जाएगा। देखिए तीन से तीन कट जाएगा, माइनस सात बचेगा, तो सात माइनस सात क्या हो जाएगा, शून्य। ठीक है, तो सात प्लस तीन एक्स का शून्य क्या आ गया, माइनस सात बटा तीन, यानी एक्स बराबर आ गया है माइनस सात बटा तीन। तो सबसे पहले सात प्लस तीन एक्स का शून्य ज्ञात कर लेंगे इस तरह से। अब, अब हम यहाँ पे लिखेंगे, अब पी एक्स बराबर कितना दिया हुआ है, तो पी एक्स बराबर दिया हुआ है तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स, तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स ये दिया हुआ है बहुपद, तो इसको पी एक्स के बराबर लिख लेंगे। तो एक्स का मान कितना आया है, माइनस सात बटा तीन, माइनस सात बटा तीन आया है, तो लिखेंगे अतः पी, अब एक्स के जगह पे माइनस सात बटा तीन लिखेंगे, माइनस सात बटा तीन लिखेंगे, तो पी माइनस सात बटा तीन बराबर अब x जहाँ जहाँ पे है वहाँ पे क्या लिखेंगे, माइनस सात बटा तीन। तो x का घात तीन है, यानी तीन गुना माइनस सात बटा तीन का घात तीन प्लस सात गुना सात एक्स है तो सात गुना माइनस सात बटा तीन लिख लेंगे, इस तरह लिख लेंगे। अब इसको गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो तीन गुना माइनस सात बटा तीन का घात तीन है, तो इसको हम लिख लेंगे तीन गुना माइनस सात का घन, देखिए सात का घात तीन, सात सते उनचास, उनचास सते तीन सौ तैतालीस, तो यहाँ पे लिख लेंगे तीन सौ तैतालीस बटा तीन का घन, तीन तिहाई नौ, नौ तिया सत्ताईस, प्लस सात गुना माइनस सात बटा तीन, इस तरह लिख लेंगे। तो माइनस सात बटा तीन का घन क्या हो जाएगा, माइनस तीन सौ तैंतालीस बटा सत्ताईस। तो घात तीन है, तीन क्या है विषम संख्या, तो माइनस में ही उत्तर आएगा, ठीक है। और यहाँ पे बस माइनस सात बटा तीन लिख लेंगे। तो तीन से सत्ताईस काट देंगे, तीन नंबर सत्ताईस, तीन नंबर सत्ताईस, यानी कितना आ गया माइनस तीन सौ तैंतालीस, माइनस तीन सौ तैंतालीस बटा नौ, बटा में नौ है। अब इसको गुना कर देंगे तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस सात गुना सात उनचास, तो माइनस उनचास बटा तीन, इस तरह लिख लेंगे। अब यहाँ पे नौ और तीन का लघुत्तम लेंगे तो नौ और तीन का लघुत्तम नौ हो जाएगा, तीन तिहाई नौ, नौ और तीन का लघुत्तम क्या होगा नौ, तो बस यहाँ पे माइनस तीन सौ तैंतालीस लिख लेंगे और यहाँ भी माइनस है तो माइनस का चिन्ह देंगे, तो तीन तिहाई नौ, तो उनचास तिहा कितना हो जाएगा, नौ तिहा सत्ताईस, हाथ में रहा दो, चार तिहा बारह, दो चौदह, यानी माइनस एक सौ सैंतालीस लिख लेंगे। देखिए तीन से नौ तीन बार में कटता है, तीन तिहाई नौ, तो उनचास तिहा एक सौ सैंतालीस, तो माइनस तीन सौ तैंतालीस माइनस एक सौ सैंतालीस कितना आ गया। अब इसको जोड़ देंगे, दोनों माइनस में है तो इसको जोड़ेंगे, सात तीन दस, हाथ में रहा एक, चार चार आठ एक नौ, तीन एक चार, यानी कितना आ गया माइनस चार सौ नब्बे बटा नौ।
तो माइनस चार सौ नब्बे बटा नौ आ गया है। तो शेषफल कितना आ गया है, माइनस चार सौ नब्बे बटा नौ, जो कि शून्य के बराबर नहीं है। तो इस तरह लिख लेंगे। तो शेषफल जो है शून्य के बराबर नहीं आया, इसका मतलब है कि सात प्लस तीन एक्स, तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स का गुणनखंड नहीं है। तो हम लिख देंगे अतः, तो लिखेंगे अतः सात प्लस तीन एक्स, अतः सात प्लस तीन एक्स कॉमा देंगे, तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स का गुणनखंड नहीं है। सात प्लस तीन एक्स, तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स का गुणनखंड नहीं है, क्योंकि शेषफल जो है शून्य के बराबर नहीं आया है। शेषफल क्या आया है, माइनस चार सौ नब्बे बटा नौ, जो कि शून्य के बराबर नहीं है। अगर शेषफल शून्य आ जाता तब तो सात प्लस तीन एक्स, तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स का गुणनखंड होता, लेकिन जब शेषफल ही शून्य नहीं आया है तो गुणनखंड नहीं है, इसका उत्तर नहीं होगा। तो इस तरह प्रश्न चौदह का पहला हल करेंगे।